Hello everyone, welcome to our YouTube channel Akanksha GS Hub. आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे सिंधु घाटी सभ्यता। आज से हम एंशिएंट हिस्ट्री शुरू कर रहे हैं UPSSC PET के लिए। आप यूपी या फिर किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, यूपी पुलिस हो गया, UPSI या पेट का, स्पेशली पेट के लिए है, बाकी मतलब सब एग्जाम के लिए है। पूरा सिंधु घाटी सभ्यता से जितने भी क्वेश्चन आएंगे यहीं से आएंगे, मैं पूरा कवर करा दूंगी। तो पहले आज से हम पहला चैप्टर देखेंगे सिंधु घाटी सभ्यता। पहले इसको देखते हैं हम। भारतीय नागरिक सेवा के अधिकारी रिजले प्रथम व्यक्ति थे जिन्होंने प्रथम बार वैज्ञानिक आधार पर भारत की जनसंख्या का प्रजाति विभेदीकरण किया है। ये नोट थे, इंपॉर्टेंट था, आप लोग इसको एक बार और देख लीजिएगा। भारतीय नागरिक सेवा के अधिकारी रिजले प्रथम व्यक्ति थे जिन्होंने प्रथम बार वैज्ञानिक आधार पर भारत की जनसंख्या का प्रजाति विभेदीकरण किया है। अब हम लोग शुरू करते हैं सिंधु घाटी सभ्यता। इसको पढ़ने से पहले हम नॉर्मल जानकारी देखते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता की पहली जानकारी जिसने दिया था चार्ल्स मैनसन ने। चार्ल्स मैनसन ने सबसे पहले सिंधु घाटी सभ्यता की जानकारी दी थी। सिंधु सभ्यता का सर्वेक्षण जो किया था वो कनिंघम ने किया था और इसका नामकरण जो था सिंधु सभ्यता ये मार्शल ने दिया था। आप ये तीनों पॉइंट याद रखिएगा। सिंधु सभ्यता की पहली जानकारी चार्ल्स मैनसन ने दिया था और सिंधु सभ्यता का सर्वेक्षण कनिंघम ने किया था और नामकरण जो था वो सिंधु सभ्यता का मार्शल ने किया था। और इसकी जो एरिया थी वो तेरह लाख मीटर प्रति स्क्वायर थी, तेरह लाख मीटर प्रति स्क्वायर थी। और सिंधु सभ्यता का आकार जो था वो त्रिभुजाकार था, ट्रायंगल शेप में था इसका शेप जो था। अब हम लोग देखते हैं इसके बारे में कब से शुरू हुआ था। 2400 ईसा पूर्व से लेकर 1700 ईसा पूर्व के मध्य विकसित नगरी आदि ऐतिहासिक काल और कांस्य युगीन सभ्यता थी। ये देखिए कब से था, चौबीस सौ ईसा पूर्व से लेकर सत्रह सौ ईसा पूर्व तक। ये मुख्य निवासी जो थे ये द्रविड़ और भूमध्य सागरी, ये माने जाते हैं कि द्रविड़ और भूमध्य सागरी के ये मुख्य निवासी थे। नामकरण और खोजकर्ता, अब हम लोग देखते हैं नामकरण और खोजकर्ता। दयाराम साहनी, दयाराम साहनी जो थे वो 1921 में रावी के किनारे पे स्थित हड़प्पा की खोज की थी। सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा के भी नाम से जाना जाता है, हड़प्पा सभ्यता इसलिए जाना जाता है क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता में सबसे पहले खोज हड़प्पा की हुई थी। 1921 ईस्वी में दयाराम साहनी ने किया था हड़प्पा सभ्यता की खोज। हड़प्पा सभ्यता से जो है वो यहाँ कब्रिस्तान मिला था जिसका नाम था R S thirty seven, R H thirty seven. आप लोग कब्रिस्तान का नाम याद रखिएगा, हमेशा पूछता क्या था, आर एस थर्टी सेवन इसका नाम था। सिंधु सभ्यता में पक्के ईंट का भी प्रयोग किया गया था। हड़प्पा सभ्यता के जो लोग थे वो श्रमिक थे, वो मतलब ऐसा लगता है कि वो श्रमिक थे क्योंकि यहाँ पे कुम्हार चाक मिला है। और ये जो हड़प्पा जो था ये रावी नदी के किनारे पे स्थित था और इसकी खोज 1921 में दयाराम साहनी ने की थी और इनका पूरा नाम है राय बहादुर दयाराम साहनी। अब राखल दास बनर्जी, राखल दास बनर्जी जो थे ये सिंधु के किनारे स्थित मोहनजोदड़ो की एक खोज की थी। सिंधु नदी के किनारे स्थित था मोहनजोदड़ो, इसकी खोज 1922 ईस्वी में राखल दास बनर्जी ने किया था।
ये पाकिस्तान के लरकाना जिले में था ये मोहनजोदड़ो, और इसकी खोज राखलदास बनर्जी ने 1922 ईस्वी में किया था। आप लोग इसको याद रखिएगा, 1922 में राखलदास बनर्जी ने इसकी खोज की थी। मोहनजोदड़ो का अर्थ पूछता है, मोहनजोदड़ो का अर्थ होता है मृतकों का टीला। मोहनजोदड़ो में पुरोहित जो थे उनका आवास मिला हुआ है और स्नानागार, विशाल स्नानागार मोहनजोदड़ो से मिला है और विशाल अन्नागार ये भी मोहनजोदड़ो से मिला है। सोती वस्त्र जो था वो भी मोहनजोदड़ो से ही मिला है। और सिंधु सभ्यता में सबसे पहली बार जो कपास का साक्ष्य है वो मोहनजोदड़ो से मिला है। ये सब इंपॉर्टेंट है मोहनजोदड़ो के बारे में फैक्ट। और सबसे चौड़ी सड़क जो है वो मोहनजोदड़ो से मिली है। मोहनजोदड़ो के लोग पशुपति का पूजा करते थे, ये लोग ऐसा माना जाता है पशुपति का पूजा करते हैं। मोहनजोदड़ो में सभागार पाई जाती थी। मोहनजोदड़ो में नृत्य का साक्ष्य मिला, एक नृत्य का साक्ष्य मिला, एक मतलब नृत्य की डांस करते हुए मिले, काशी की नर्तकी मिली। तो ऐसा माना जाता है कि यहाँ पे डांस वगैरह भी होता होगा, कोई मतलब ओकेजन या वैसा फंक्शन होता होगा। तो ये याद रखिएगा, दयाराम साहनी ने सिंधु सभ्यता की खोज की थी हड़प्पा की उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में, और राखलदास बनर्जी ने 1922 में मोहनजोदड़ो की खोज की थी। मेसोपोटामिया के अभिलेख, मेलुहा शब्द, मेलुहा शब्द मिला है मेसोपोटामिया के अभिलेख से। अब हम लोग देखते हैं इसका विस्तार कहाँ से कहाँ तक था सिंधु सभ्यता का। ये देखिए, उत्तर में जो था मांदा, जम्मू कश्मीर और मतलब जम्मू कश्मीर जो था ये चिनाब नदी पे था, और ये दक्षिण में दैमाबाद, ये अहम, अहमद, अहमदनगर महाराष्ट्र गोदावरी नदी के किनारे था, और ये है आलमगीरपुर, ये मेरठ उत्तर प्रदेश हिंडन नदी के किनारे पे था, और सुतका गेंडोर ये बलूच बलूचिस्तान में था, दास्क नदी पे था। इसको याद करने, ये पूछता है लगाने के लिए इसका सीक्वेंस, तो इसको याद करने का हम आपको तरीका बता रहे हैं। सम एड, सम से होगा ये सुतका डोर, और म से हो गया मांडा, ए से हो गया आलमगीरपुर और डी से हो गया ये दैमाबाद। आप लोग फिर से देख लीजिएगा, सम ए डी, तो ये सम से हो गया सुतका डोर, और ये हो गया माँ से मांडा, और ये ए से हो गया आलमगीरपुर, और डी से हो गया दैमाबाद। दैमाबाद जो था वो गोदावरी नदी पे था, और आलमगीरपुर जो था हिंडन नदी पे, और मांडा जो था ये चिनाब रिवर पे था, और सुतका गेंडोर ये जो था दास्क नदी पे था। ये बलूचिस्तान का एरिया है, आप लोग इसको याद रखिएगा। इसका नदी भी याद करने का हम आपको ट्रिक बता देते हैं। आप इसका नदी ऐसे याद रखिएगा, सम ये हो गया सम, और ये हो गया ए डी, और डच, डच, डच हो गया, और ये है पर, आप लोग याद रखिएगा। स से हो गया सुतका डोर, और इसका जो वो नदी है ये आप डस रखिएगा डास्क, और म से हो गया मांडा, मांडा जो है चेनाब नदी पे हो गया, और ए से हो गया आलमगीरपुर, तो ये हिंडन नदी, नदी पे है, से हो गया हिंडन नदी, डी से, डी से हो गया दैमाबाद, दैमाबाद देखिए गोदावरी नदी पे था, गोदावरी, र से हो गया गोदावरी रिवर। तो आप लोग इसको याद रखिएगा ट्रिक के साथ।
अब हम देखते हैं, ये देखिए अफगानिस्तान हो गया, ये पाकिस्तान का भाग हो गया, ये भारत हो गया। सिंधु सभ्यता का विस्तार, हड़प्पा संस्कृति का विस्तार क्षेत्र, हड़प्पा संस्कृति के स्थल, जहाँ पे वो लगा है सिंबल। देखिए दैमाबाद है, कोटजी है, आलमगीरपुर है, कालीबंगा है, रोपड़ है, बनावली है, मांडा है, मोहनजोदड़ो है और ये दैमाबाद है। अब हम लोग देखते हैं नगरी सभ्यता। एक नगरी सभ्यता, छह बड़े नगर मिले थे सिंधु सभ्यता में। एक पहला जो था मोहनजोदड़ो, फिर हड़प्पा था, फिर गड़वारी वाल था, फिर धौलावीरा था, फिर राखीगढ़ी था, फिर कालीबंगा था। अब इसके बारे में हम लोग देखते हैं एक एक करके इसे कैसे क्वेश्चंस पूछते हैं। मोहनजोदड़ो हड़प्पा के बारे में हमने तो देख लिया था, अब हम देखते हैं राखीगढ़ी। राखीगढ़ी जो था सिंधु सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल था। अगर सबसे बड़ा स्थल पूछेगा तो राखीगढ़ी, अगर सबसे बड़ा शहर पूछेगा तो वो होगा मोहनजोदड़ो था। और आप लोग ये भी याद रखिएगा सिंधु सभ्यता के लोग जो थे वो सोना चांदी कांस्य से परिचित थे, लेकिन अगर वो किसी चीज़ से परिचित नहीं थे तो वो था लोहा। लोहा से सिंधु सभ्यता के लोग परिचित नहीं थे, तो लोहा क्रॉस है, मतलब लोहा से परिचित नहीं थे ये लोग, सोना चांदी कांस्य से परिचित थे। चांदी का साक्ष्य हड़प्पा सभ्यता से मिला है। अब हम लोग देखते हैं कालीबंगा। कालीबंगा का साक्ष्य, कालीबंगा से पता है चूड़ी मिला था। कालीबंगा राजस्थान का जो एरिया है वो प्रेजेंट टाइम पे भारत का जो राजस्थान का एरिया है वो है। और कालीबंगा से चूड़ी का साक्ष्य मिला है। इसकी खोज आप लोग याद रखिएगा बी के थापड़ और बी के लाल ने किया था। कालीबंगा से जुता हुआ खेत का साक्ष्य मिला है और कर्मकांड का भी साक्ष्य कालीबंगा से ही मिला है। और कालीबंगा का अर्थ पूछता है, जैसे मोहनजोदड़ो का अर्थ होता है मृतकों का टीला, तो कालीबंगा का जो अर्थ होता है वो होता है काली चूड़ी। आप लोग याद रखिएगा काली चूड़ी होता है। मेहरगढ़ में सबसे पहले कृषि की खेती मतलब कृषि शुरू हुआ था मेहरगढ़ में। और वर्तमान में मेहर जो है वो दो पहाड़ियों के बीच। सबसे पहले जो खेती शुरू हुई थी वो हुआ था मेहरगढ़ से। मेहरगढ़ में सबसे पहले जौ और गेहूं की खेत, खेती हुआ था, वहाँ का साक्ष्य मिला है। वर्तमान में मेहरगढ़ दो पहाड़ियों के बीच में, सुलेमान और किरथर पहाड़ियों के बीच में। अगर सबसे पहले मनुष्य ने किसी जानवर को पालतू बनाया तो वो कुत्ता को पालना शुरू किया था। और सिंधु सभ्यता से ही मृदभांड मिला हुआ है। और नौ पाषाण काल में सबसे पहले पहिया की खोज की गई थी। और आग की खोज पूरा पाषाण काल में हुआ था और पत्थर का प्रयोग भी पूरा पाषाण काल में हुआ था। आखेट बहुत प्रचलित था पूरा पाषाण काल में। और मध्य पाषाण काल अगर पूछेगा तो ये बारह सौ से शुरू होके पाँच हजार तक चला था। और मध्य पाषाण काल में अंत्येष्टि का हुआ, मतलब प्रयोग हुआ था। और भीमबेटका मध्य प्रदेश में भीमबेटका है, सबसे पहले चित्र यहीं बनाया गया था। भीमबेटका पूछता है कहाँ पे है, तो भीमबेटका मध्य प्रदेश में, और सबसे पहले चित्र यहीं पे बनाया गया था। भीमबेटका मध्य प्रदेश के रायसेन जिला में है। बिहार में सबसे प्रमुख जगह जो है वो है चिराद। और अगर पूछेगा यूपी में कोल्डिहवा है, सबसे पहले चावल का साक्ष्य अगर कहीं भारत में मिला है तो यूपी के कोल्डिहवा से मिला है। गर्तवास का साक्ष्य जो मिला है वो कश्मीर के बुर्ज होम से मिला है। और इतिहास के जनक के रूप में आप लोग जानते ही हेरोडोटस हैं।
और कोपेनहेगन जो है वो कोपेनहेगन में विश्व संग्रहालय स्थित है जो डेनमार्क में है। डेनमार्क की जो कैपिटल है कोपेनहेगन, वहाँ पे विश्व संग्रहालय स्थित है। भारत में मानव संग्रहालय भोपाल में स्थित है। इस, अब इसका नाम बदलकर इंदिरा गांधी मानव संग्रहालय कर दिया गया है। अब हम लोग देखते हैं सिंधु सभ्यता के लिपि के बारे में, स्क्रिप्ट देखते हैं। ये भाव चित्रात्मक थे, ये दाएँ से बाएँ लिखे जाते हैं, राइट टू लेफ्ट होते थे। ये अपठनीय थे। आद्य ऐतिहासिक काल के मतलब जितने भी थे इसको समझ में नहीं आ रहा था ये लोग क्या लिखे हैं। आप देखिए ये समझ में नहीं आ रहा है लिखा क्या है। ये सारे फिगर्स बने हुए हैं, चित्र बने हुए हैं, ये सब उसी के टाइम के हैं। अब हम प्रमुख स्थान देखते हैं। हड़प्पा जो था वो रावी नदी के किनारे था, अभी हमने आपको बताया दयाराम साहनी ने इसकी खोज की थी 1921 ईस्वी में। पाकिस्तान के मोंटगोमरी जिला में है। मोहनजोदड़ो सिंधु सब नदी के किनारे थी, राखलदास बनर्जी ने 1922 ईस्वी में की थी। चन्हूदड़ो सिंधु सिंधु नदी के किनारे थी, गोपाल मजुमदार ने इसकी खोज की थी। अब हम चन्हूदड़ो के बारे में देखते हैं इंपॉर्टेंट। चन्हूदड़ो जो था वो पाकिस्तान के नवाब शाह जिले में था। चन्हूदड़ो से महिला के मेकअप का सामान मिला। ये क्वेश्चन पूछता है कहाँ से महिला के मेकअप का सामान मिला है, तो ये चन्हूदड़ो से ही मिला हुआ है। काजल का साक्ष्य मिला हुआ है, लिपस्टिक का साक्ष्य मिला हुआ है, गुड़िया का साक्ष्य मिला हुआ है और मनका का भी साक्ष्य मिला हुआ है, सुई धागा का भी साक्ष्य चन्हूदड़ो से ही मिला है। बिल्ली के पैरों का निशान भी चन्हूदड़ो से मिला हुआ है, कुत्ता बिल्ली का पीछा करता हुआ ये भी चन्हूदड़ो से ही मिला है। चन्हूदड़ो में अलंकृत ईंटों मतलब रंगीन ईंटों का भी साक्ष्य मिला है। सिंधु सभ्यता के घर जो थे वो दुर्ग से घिरा हुआ था, लेकिन ये चन्हूदड़ो में मतलब दुर्ग देखने को नहीं मिला है। एक भी अगर दुर्ग कहीं नहीं देखने को मिला है तो ये क्वेश्चन आया हुआ था, तो ये नहीं मिला है चन्हूदड़ो से, क्योंकि सिंधु सभ्यता के हर घर जो थे वो दुर्ग से घिरे घिरे हुए थे। चन्हूदड़ो की सड़कें टेढ़ी मेढ़ी पाई गई हैं। ये चन्हूदड़ो के बारे में आप लोग याद रखिएगा। कालीबंगा के बारे में हमने बता दिया, इसकी खोज बीवी लाल एवं बी, बी के थापर ने उन्नीस सौ तिरपन में की थी। ये राजस्थान का हनुमानगढ़ जिला है। रंगपुर का रंगपुर का जो ये मादर नदी के किनारे पर था, इसकी खोज रंगनाथ राव ने की थी उन्नीस सौ तिरपन या चौवन, उन्नीस सौ तिरपन से चौवन, गुजरात का काठीवाड़ा जिला था। रंगपुर से धान की भूसी का साक्ष्य मिला हुआ है, धान की भूसी का साक्ष्य रंगपुर से मिला हुआ है। अगला हम लोग देखते हैं रोपड़। रोपड़ जो था वो सतलज नदी के किनारे पर था, इसकी जो खोज थी यज्ञदत्त शर्मा ने किया था। रोपड़ से ही आदमियों के साथ कुत्ते को दफनाने का साक्ष्य मिला हुआ है, तो ये रोपड़ के बारे में था। अब लोथल, लोथल जो था ये भोगवा नदी के किनारे पे था, इसकी खोज रंगनाथ राव ने की थी 1955 एवं से उन्नीस सौ बासठ तक, मतलब खुदाई चल ही रहा था। ये गुजरात का अहमदाबाद जिला था। लोथल जो था ये एक व्यापारिक केंद्र था लोथल।
तो ये लोथल के बारे में था, इंपॉर्टेंट था। लोथल से बंदरगाह मिला है, लोथल से विदेशी व्यापार का साक्ष्य मिला है। लोथल के जो घर थे वहाँ के दरवाजे ठीक सड़क पर खुलते थे। तो ये लोथल के बारे में है। आलमगीरपुर, ये हिंडन नदी के किनारे पे था। इसकी भी खोज यज्ञदत्त शर्मा ने उन्नीस सौ अट्ठावन में की है। उत्तर प्रदेश का ये मेरठ जिला है। अब ये है सुतका गंडोर, ये दास्क नदी के किनारे पे था और इसकी जो खोज ऑरेंज स्टाइल और जॉर्ज डेल्स ने की है, जॉर्ज डेल्स ने की है। ये सुतका गेंडोर जो था ये एक छोटा बंदरगाह था। यह सिंधु सभ्यता का पश्चिमी छोर था। आप याद रखिएगा, सुतका गेंडोर जो था वो सिंधु सभ्यता का पश्चिमी जोर छोर था। बनमाली जो था ये रंगोई नदी के किनारे पे था। इसकी खोज रविंद्र सिंह बिष्ट ने की थी उन्नीस सौ चौहत्तर में। ये हरियाणा का हिसार जिला था। धौलावीरा जो था ये इसकी ये भी रंगोई नदी के किनारे पे था। और रविंद्र सिंह बिष्ट ने इसकी खोज की थी। 1990 से उन्नीस सौ इक्यानवे तक खोज चली थी। ये गुजरात के कच्छ जिला में था। अब हम लोग देखते हैं ये इंपॉर्टेंट, ये मोहनजोदड़ो है, ये मोहनजोदड़ो है और ये चन्होदड़ो है, ये सुतका को है, ये लोथल है, कालीबंगा है, ये बनावली है, ये रोपड़ है, ये मांडा है, ये हड़प्पा है और ये आलमगीरपुर है। तो ये हड़प्पा सभ्यता के पूरा स्थल है। इसकी खोज अभी हमने आपको बताया, फिर से हम एक बार देख लेते हैं ताकि भूले नहीं। दयाराम साहनी ने 1921 में मोंटगोमरी जिले में जो पाकिस्तान में रावी नदी के तट पे था, इसकी खोज की थी हड़प्पा सभ्यता की। गोपाल मजुमदार जो थे सिंध प्रांत में पाकिस्तान सिंध नदी के किनारे पे चन्होदड़ो की खोज की थी। और राखलदास बनर्जी ने 1922 में पाकिस्तान के लरकाना जिले में स्थित मोहनजोदड़ो की खोज की थी। और रविंद्रनाथ बिष्ट ने जो कच्छ गुजरात के पास स्थित था धौलावीरा की खोज की थी। रंगनाथ राव ने अहमदाबाद जो गुजरात में भोगवा नदी के किनारे पे था लोथल स्थान, उसकी खोज की थी। और रंगपुर की खोज आप लोग रंगनाथ राव ने जो काठीवाड़ा गुजरात ये मादर नदी के किनारे पर था, आप लोग रंगनाथ से रंगपुर याद रखिएगा। और बीबी लाल और बी, बी के थापा ने हनुमानगढ़ी के हनुमानगढ़ी जो राजस्थान में है वो कालीबंगा की खोज की थी। और यज्ञदत्त शर्मा जो है वो आलमगीरपुर की खोज की थी जो हिंडन नदी के किनारे उत्तर प्रदेश में स्थित है। रविंद्र सिंह बिष्ट जो हिसार जिला हरियाणा में स्थित है रंगोई नदी पे बनावली, उसकी खोज की थी। और रोपड़ की खोज यज्ञदत्त शर्मा ने की थी, ये पंजाब के सतलज नदी के किनारे पे था। अब हम इनकी विशेषताएं देखते हैं, इनकी नगरीय विशेषताएं, इससे क्वेश्चंस आते हैं। इनकी जो ग्रिड, इनकी जो नगरीय विशेषताएं थी, ये ग्रिड पद्धति पर निर, मतलब निर्मित नगर था। सुव्यवस्थित जल निकासी व्यवस्था थी, पक्की अलंकृत ईंट कालीबंगा में इसका प्रयोग हुआ था। घरों के दरवाजे खिड़कियों सड़क की ओर ना खुलकर पीछे की ओर खुलते थे। केवल लोथल नगर के घर जो थे वो दरवाजे मुख्य सड़क पर खुलते थे। अभी हमने आपको बताया लोथल का जो दरवाजा था वो मुख्य सड़क पे खुलता था, बाकी सब मतलब घर थी पीछे खुलती थी, आगे ना खुलकर पीछे की ओर खुलती थी।
ये शहर उच्च और निम्न भागों में वर्गीकृत था। ये शहर मतलब उच्च और निम्न दोनों भागों में वो था। उच्च भाग जो था वो किलाबंदी था। अपवाद जैसे कालीबंगा दोनों भागों में किलेबंदी थी। मोहनजोदड़ो से प्राप्त बृहत स्नानागार एक प्रमुख स्मारक है, जिसके मध्य स्थित स्ना, स्नान कुंड ग्यारह दशमलव अट्ठासी मीटर लंबा और सात दशमलव ज़ीरो एक मीटर चौड़ा और दो पॉइंट फोर थ्री जो है, टू पॉइंट फोर थ्री मीटर गहरा है। तो ये स्नानागार की विशेषताएँ हैं। कृषि और पशुपालन देखते हैं। जूते हुए खेत के साक्ष्य कालीबंगा से मिले हैं। प्रमुख फ़सल गेहूँ और जौ मिले हैं। लोथल और रंगपुर से चावल के साक्ष्य मिले हैं। अन्नागार देखते हैं। अधिशेष उत्पादन विकसित कृषि मोहनजोदड़ो का अन्नागार सैंधव सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत थी। पशुपालन, यहाँ पे बैल मिले हैं, भैंस मिले हैं, घोड़े के प्रमाण सुतकोटदा से मिले, कालीबंगा और लोथल से मिले हैं। लेकिन यहाँ पे आप लोग याद रखिएगा गाय का नहीं मिला। अगर गाय ऑप्शन में देगा तो कट जाएगा। इस ये लोग गाय को ज़्यादा महत्व नहीं देते थे। वैदिक सभ्यता में गाय को बहुत ज़्यादा महत्व दिया, दिया जाता था। धार्मिक विशेषताएँ, स्पष्ट जानकारी, मतलब स्पष्ट जानकारी नहीं है कि ये लोग किसको मानते थे। मंदिर के अवशेष भी नहीं है। मातृ देवी उर्वर उर्वरता देवी की पूजा करते थे। ऐसा माना जाता है कि मातृसत्तात्मक शासन था वहाँ पे। वृक्ष पूजा और शिव पूजा के साक्ष्य मिले हुए हैं। कुबड़ वाला सांड मिला हुआ है, ये देखिए आप लोग कुबड़ वाला सांस। मोहनजोदड़ो से दाढ़ी वाला पुजारी मिला हुआ है, एक तो ये मोहनजोदड़ो से दाढ़ी वाला पुजारी और शिव शिव भगवान का साक्ष्य मिला हुआ है पशुपतिनाथ का मोहनजोदड़ो से। ये देखिए पशुपति की मोहन मोहनजोदड़ो से मिला हुआ है। चारों ओर हाथी, देखिए चारों ओर हाथी, गैंडा, चीता और भैंस है। कालीबंगा से अग्निकुंड मिले हुए। स्वास्तिक चिन्ह जो है सूर्य उपासना का चिन्ह था। समाधान प्रक्रिया, शवों को जलाना मोहनजोदड़ो से मिला है, शवों को दफनाना हड़प्पा से मिला है। युग युग में समाधियाँ मतलब पेयर टॉम में लोथल और कालीबंगा से मिला है। शवों को जलाना आप लोग याद रखिएगा मोहनजोदड़ो से, और शवों को दफनाना हड़प्पा से, और युग में समाधियाँ लोथल और कालीबंगा से। यातायात देखते हैं ये लोग मतलब ट्रांसपोर्ट मतलब क्या प्रयोग करते थे यातायात। लोथल और सुतकोटदा में से बंदरगाह था, बैलगाड़ी, भैंस। इनका समाज जो था वो पर्दा प्रथा था और वेश्यावृत्ति था। और मोहनजोदड़ो से नर्तकी की कांस्य मूर्ति मिली हुई है। तो ये इनका समाज था जिस समाज में रहते थे। इनकी जीवन शैली देखते हैं। लोथल और चन्हुदड़ों से मनके के कारखाना, सूती वस्त्र सूती वस्त्र और ऊनी वस्त्र, पाशा, शिकार जैसे मनोरंजन, मतलब ये लोग पासा खेलते थे, शिकार करते थे अपने मनोरंजन के लिए। डिजाइन वाले काले रंग के बर्तन मिले हुए हैं। मिट, मतलब मिठास में ये लोग शहद का प्रयोग करते थे मीठे के लिए। तलवार के साक्ष्य नहीं मिले। यहाँ से ऐसा माना जाता है कि ये शांतिपूर्ण समाज था। यहाँ पे तलवार के साक्ष्य नहीं मिले हुए हैं।
इनके व्यापार का हम लोग देखते हैं। मोहर का प्रयोग से हमें पता चलता है कि ये लोग व्यापार करते थे। हड़प्पा की मोहर पर एक श्रृंगी पशु का मोहर, जो मोहर पे जो चिन्ह बना था वो एक श्रृंगी पशु का बना हुआ था। मापन की इकाई ये सोलह के अनुपात में करती थी। मापन का इकाई जो था इनका सोलह रेशियो में करते थे। विदेशी व्यापार अब देखते हैं ये लोग। तांबा का व्यापार ये लोग खेतड़ी, बलूचिस्तान, ओमान से करते थे। चांदी का व्यापार ये लोग अफगानिस्तान, ईरान से करते थे। सोना का व्यापार ये लोग कर्नाटक, अफगानिस्तान, ईरान से और टीन का अफगानिस्तान, ईरान से और ला लाजवर्त का जो करते थे मेसोपोटामिया से करते थे। शीशा का, लेड का जो व्यापार था ये लोग ईरान से करते थे। तो ये इनके वो हैं मतलब व्यापारिक। अब हम लोग इनका शासन देखते हैं। शासन जो था सैंधव सभ्यता के विनाश का संभवतः सबसे प्रभावी कारण बाढ़ था। मतलब ऐसा माना जाता है कि वहाँ का बाढ़ आ गया या फिर जलवायु परिवर्तन के कारण या फिर उन्हें भोजन नहीं मिल रहा होगा, जंगल खत्म हो रहे होंगे, इसलिए मतलब इसका विनाश का कारण माना जाता है। पिंगट ने हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो को एक विस्तृत साम्राज्य का जुड़वा राजधानी कहा है। स्वतंत्रता प्राप्ति पश्चात हड़प्पा संस्कृति के सर्वाधिक स्थल गुजरात। आग में पकी हुई मिट्टी को टेराकोटा कहा जाता है। इस टाइम पे जो आग में मिट्टी जो थी वो पकी थी उसको टेराकोटा कहा जाता है। सबसे बड़ी इमारत जो थी राखीगढ़ी हरियाणा और मोहनजोदड़ो में थी। हम मोहनजोदड़ो का देखते हैं मृतकों का टीला। सबसे बड़ा अन्नागार मोहनजोदड़ो से मिला। अशना स्नानागार ये भी मिला हुआ है मोहनजोदड़ो। पशुपतिनाथ की मोहर ये भी मोहनजोदड़ो से। नर्तकी की मृत्यु जो सॉरी मूर्ति जो थी कांस्य की ब्रॉन्ज की वो भी यहीं से मिला हुआ है। शव को जलाने का साक्ष्य यहीं से मिला हुआ है। दाढ़ी वाला पुजारी ये भी मोहनजोदड़ो से मिला हुआ है। और हड़प्पा से एक श्रृंगी पशु वाली मोहर और मातृदेवी की प्रतिमा। तो ये सब मोहनजोदड़ो और हड़प्पा से साक्ष्य मिले हुए हैं। कालीबंगा से अग्निकुंड मिला हुआ है, चूड़ी कारखाना मिला हुआ है, युग समाधि मिला हुआ है, जुता हुआ खेत मिला हुआ है, अलंकृत ईंट मिला हुआ है। और सुरकोटदा जो है गुजरात में था उससे वहाँ पे घोड़े के अवशेष मिले हुए हैं। लोथल जो था बंदरगाह था, सिंधु घाटी का मैनचेस्टर कहा जाता था लोथल को। धान और घोड़े का साक्ष्य मिला, अग्निकुंड का साक्ष्य मिला हुआ है और युग्म समाधि मिला हुआ है, मनके का बनाने का कारखाना। अगर अग्निकुंड पूछेगा ऑप्शन में कालीबंगा और लोथल दोनों दिया रहेगा तो दोनों आपको लगाना है, अगर ऑप्शन दिया रहेगा तो दोनों। धौलावीरा से बांध और जलाशय स्टेडियम मिला है, तो ये इम्पॉर्टेंट थी। अब हम थोड़ा इम्पोर्टेंट और देख लेते हैं। अगर क्वेश्चन में पूछेगा मृदभांड की शुरुआत विश्व में सबसे पहले मतलब कहाँ से शुरू हुआ था तो फ्लिंडर ने किया था विश्व में। अगर भारत में पूछेगा मृदभांड की शुरुआत किसने की थी तो इसके जनक वीवी लाल हैं और यह पुरातात्विक अध्ययन का वर्णमाला मृदभांड को कहते हैं। इसका पहला साक्ष्य नवपाषाण काल से मिला हुआ है।
सिंधु सभ्यता के सबसे ज़्यादा स्थल जो है वो लोथल से मिले हैं, 200 से ज़्यादा स्थल मिल चुके हैं, अभी इसकी खुदाई चली रही है। मृदभांड सबसे ज़्यादा हस्तिनापुर में पाया गया है। हड़प्पा के समय गैरिक मृदभांड चलता था। वैदिक काल के समय से चित्रित मृदभांड चलने लगा। आप लोग याद रखिएगा, हड़प्पा के समय गैरिक मृदभांड चलता था, वैदिक काल से ही चित्रित मृदभांड चलता है। और महाजनपद में पालिश मृदभांड चलते थे। महाजनपद में सबसे ज़्यादा नॉर्थ में पाया गया हुआ है। तो आज ये सिंधु सभ्यता से जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे मैंने करा दिया और उससे जुड़े फैक्ट भी करा दिए हैं। और क्वेश्चंस मैं लास्ट में प्रैक्टिस सेट अभी कुछ दिन में स्टार्ट करूंगी, पहले पूरा हिस्ट्री और पॉलिटी और जीके जीएस के जितने इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं वो कंप्लीट कराने के बाद। अगर चैनल पसंद आएगा तो चैनल को शेयर सब्सक्राइब करिएगा। Thank you everyone.